बिमारू वो पिछड़ा प्रदेश नहीं, भारत में सबसे तीवर गती से विकास करने वाला प्रदेश बन रहा है उत्तर प्रदेश, जहां की सड़कों पर गाड़ियां ही नहीं, अपितु लड़ाकों विमान भी दोडते हैं नमस्कार मित्रों, इंडियन SRJ पर आप सभी का स्वागत हैं, भारत वर्ष में संचालित विकास परियोजनाओं तथा धार्मी की स्थनों पर हो रहे विकास कारियों की महत्तोपूर्ण जानकारी प्रदान करने के क्रम में आज हम आपको गंगा एक्स्प्रेस्वे प्रोजेक्ट में हुए नवीन परिवर्तन तथा कई महत्तोपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, जो उत्तर प्रदेश का करने वाले हैं काया कल्ब तो मित्रों संपुर्ण जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंततक अवश्य देखें मित्रों वीडियो में आगे दी जाने वाले जानकारी, यदि आपको पसंद आये तो वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें तथा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे मनोबल में वृध्धी करें चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं देश की सबसे लंबे एक्सप्रेसवे में से एक प्रवेश नियंत्रित मार्ग गंगा एक्सप्रेसवे निर्माण को लेकर कारी ने गती पकड़ ली हैं तथा इसे पर्यावरणी स्विकृती भी मिल चुकी हैं यह स्विकृती कितनी महत्तो पूर्ण हैं इसे बताने से पहले हम आपको गंगा एक्स्प्रेस्वे परियूजना की संक्षिप्त जानकारी देते हुए बता दे कि गंगा एक्स्प्रेस्वे लगभग 36,000 करलो रुपे से अधेके की लागत से बनने वाली परियूजना है जो यूपी के 12 जिले और लगभग 519 गाओं को आपस में जोड़ेगी इस महत्वकांशी मार्ग में 14 बड़े पुल, 126 छोटे पुल, 929 पुलिया, 7 आरोबी, 28 फ्लाय ओवर और 8 इंटरचेंज होंगे इसके अतरिक्त एक हवाई पट्टी भी बननना है तथा एक्सप्रेस वेपर गंगा नदी पर लगभग 1 किलो मीटर लंबा पुल और राम गंगा नदी पर 720 मीटर लंबा दूसरा पुल बनाया जाएगा एक्सप्रेस वेपर मेरट और प्रयाग राज में दो मुख्य टॉल प्लाजा होंगे इसके अतरिक्त मारग में 15 रैंप टोल प्लाजा भी होंगे अर्थात जहां से इस मारग में प्रवेश्व निकासी संभव होगा यदि इस एक्सप्रेस वेपर यातायात की गती की जानकारी दें तो वहां होगी 120 किलोमेटर प्रती घंटा जिसके अनुसार इसे डिजाइन किया गया है अर्थात 120 की गती से इस 6 लेन के एक्सप्रेस वेपर गाडियां दोल सकेंगी तथा इस एक्स्प्रेस्वे का निर्माण इस प्रकार से किया गया है कि भविश्य में इसे आठ लेन तक विस्तारित भी किया जा सकेगा गंगा एक्स्प्रेस्वे उत्तर प्रदेश के मेरट के बिजोली गाउं के पासे से आरम होकर प्रयाग राज की जुदापुर दान्दू गाउं में आकरके समाप्त होगा यह एक्स्प्रिस्वे मेरट, हापुल, बुलंद शहर, अमरोहा, संभल, बदायू, शहजहापुर, हर्दोई, उन्नाव, राइबरेली, प्रताबगड और प्रयागराज सहित यूपी के 12 जीलूं से होकरके गुजरेका एवं वर्तमान समय मेरट से लेकरके प्रयागराज तक में सभी जीलूं को मिला करके भूमी अधिग्रहन का समगर रूप से 94 प्रतिशत से अधिक कार्य पूर्ण हो चुका हैं, जितना कि किसी भी परियोजना के आरम होने के लिए आवश्यक होता हैं, तथा सबसे इसी वर्ष दिसंबर में प्रधान मंत्री द्वारा होना हैं, तथा आरम होने के अगले 36 महिनों के भीतर इसके पूरा होने की आशा हैं। समय को 10-11 घंटे से घटा करके मात्र 6-7 घंटे में ही पूरा किया जा सकेगा। गंगा एक्स्प्रेसवे की अधिक जानकारी के लिए बता दें के प्रदेश सरकार इस महत्तुकांची परियूजना के निर्माल के लिए राज इसतरी परियावर्ण प्रभाव मुल्यांकन अधिकरल ने बीते शनीवार को परियावर्णी स्विकृती जारी कर दी हैं। जिसके पश्चात अब गंगा एक्स्प्रेसवे के लिए टेंडर की प्रक्रिया शिगर पूरी कर निर्माल कारे प्रारम हो सकेगा। जैसा कि हमने आपको अपनी गंगा एक्स्प्रेसवे की सबसे पहली वीडियो में बताया था कि वर्च 2007 में जब ततकालिन मायावती की सरकार में गंगा एक्स्प्रेसवे की पुरानी प्रोजेक्ट अलाइनमेंट को उत्तर प्रदेश की इलहवाद हाई कोट ने उस समय वर बता दें कि इस एक्स्प्रेसवे परियुजना की कुल अनुमानित लागत 36,230 करोड रुपए हैं इस परियुजना की विकास के लिए PPP मोड पर डिजाइन, बिड, फाइनेंस, ऑपरेट और ट्रांसफर पदिती पर निविदाएं आमेंत्रित की गई हैं इस एक्स्प्रे अनुमान है कि परियुजना की निर्मान के समया वधी में लगभग 12,000 व्यक्तियों को अस्थाई रुप से काम मिलेगा तथा टोल प्लाजा की निर्मान से लगभग 100 व्यक्तियों को इस्थाई अधार पर भी रखा जाएगा इसके अत्रिक्त गंगा एक्स्प्रेस्वे के दोनों और अध्योगी कोरिडॉर बनेंगे जहां पर उद्योग लगेंगे इससे 20,000 लोगों को रोजगार मिलेगा हाईवे की किनारे सिक्षन संस्थाएं क्रिशी आधारित उद्योग बनेंगे इससे राजधानी एवं राश्ट्री राजधानी दोनों जुडेंगी यह एक्स्प्रेस्वे हैंडलू मुद्योग, खादी प्रसंसक्रन इकाईयों, कोल्ड इस्टोरेज, भंडारन ग्रे, मंडी तथ दुग्द आधारित उद्योगों आधी की स्थापन हितु एक उत्प्रेरक के रूप में सहायक होगा ज्यातव भी है कि पूर्वांचल एक्स्प्रेस्वे के लोकारपलं के पस्चात अब गंगा एक्स्प्रेस्वे प्रोजेक्ट पर सरकार सक्री है प्रदेश सरकार का लक्ष है कि पस्चिन से पूर्व तक की दूरी एक्स्प्रेस्वे के माध्यम से 5-6 घंटे में ही पूरी हो सके इसके लिए यूपीडा ने एक्सप्रेस्वे का जाल बिछा दिया है आगरा लखनवु एक्सप्रेस्वे को उन्नाओं में गंगा एक्सप्रेस्वे से लिंक किया जाएगा तथा लखनवु के आउटर रिंग रोड से भी जोड़ने की योजना है आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश को बुंदेल खंड एक्सप्रेस्वे गुरकपूर लिंक एक्सप्रेस्वे वा गंगा एक्सप्रेस्वे की सौगात मिलेगी जिसे की यूपीडा तैयार कर रही है इसके यतरिक्त बलिया लिंक एक्सप्रिस्वे, दिल्ली देहरादुन एक्सप्रिस्वे, मेरिट दिल्ली एक्सप्रिस्वे, वो कानपूर लखनु एक्सप्रिस्वे आदि की भी सौगात मिलेगी जिस परकि NHAI काम कर रही है इन सभी एक्स्वे के निर्माल के पश्चात उत्तर प्रदेश में परिवहाँ अतिनत सरल हो जाएगा तथा आने वाले दो से तीन वर्षों के भीतर ही यह सभी एक्सवे उत्तर प्रदेश को मिल जाएंगे मित्रु यदि आपको वीडियो में दी हुए गंगा एक्स्प्रेस वे परियोजना की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर हर हर महादेव कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें इवों यदि कोई सुझाओ हो तो वह भी बताएं इसके अत्रिक्त यदि आपने दर्शक है आथो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर हमें कृतग्य अवश्य करें फिर मिलेंगे हम नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जैहिंद हर हर महादेव